Hello friends, welcome to my channel green house. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि gudhal के पौधे में अगर कलियाँ आपकी खिलने से पहले ही गिर जाती हैं तो उसके पीछे क्या-क्या कारण है और कौन से वो नेचुरल तरीके हैं जिससे आप इसको आसानी से ठीक कर सकते हैं। इसके साथ ही इस सीज़न में gudhal के पौधे पर फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन फ्लावरिंग अगर अच्छी हो रही है तो इसके साथ-साथ इसके अंदर कीड़े भी काफ़ी सारे आकर लग जाते हैं। इसके ऊपर मीली बग, एफिड्स का जो अटैक है वो इस समय बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। स्पेशली एफिड्स बहुत ज़्यादा इसके अंदर आकर लगने शुरू हो जाते हैं। तो उनको नेचुरल तरीके से आप कैसे ठीक करें, कुछ ऐसी नेचुरल चीज़ें मैं आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके कारण कि अगर आपके gudhal के पौधे की जो कलियाँ हैं वो खिलने से पहले गिरनी शुरू हो जाती हैं तो उसके पीछे क्या कारण है। तो सबसे पहला जो कारण है वो है स्ट्रेस का होना। gudhal के पौधे में स्ट्रेस तभी होता है जब आपके gudhal के पौधे की मिट्टी या तो बहुत ज़्यादा गीली है, ये लंबे टाइम तक गीली पड़ी रहती है, या फिर बहुत ज़्यादा हार्ड है, इसमें पानी की कमी है। ये दोनों ही कारण हैं इसकी कलियों का अचानक से गिर जाने के पीछे। तो इसलिए आप पानी का विशेष रूप से ध्यान रखें। पौधे की मिट्टी को एकदम से सुखाना बिल्कुल भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है। मिट्टी ऐसी होनी चाहिए कि हमेशा हल्की मॉइस्ट रहे और इसका सीधा असर कलियों के ऊपर ना पड़े। इसके साथ ही जो दूसरा कारण है वो कारण है सीजनल चेंजेस, यानी जो मौसम में बदलाव है इसका सीधा-सीधा असर gudhal के पौधे की जो कलियां हैं उनके ऊपर देखने के लिए मिलता है। लेकिन ये जो असर है वो तब दिखाई देता है जब मौसम बदल रहा होता है, जैसे कि मौसम गर्मी से ठंड की तरफ जाता है या फिर ठंड से गर्मी की तरफ जाता है। लेकिन जो तीसरा कारण है कलियों के गिरने के पीछे और वो सबसे मुख्य वजह है वो है पेस्ट, कीड़े, कीड़ों का लगना gudhal के पौधे की कलियों के ऊपर। इस समय कीड़े काफ़ी सारे आकर gudhal के पौधे की कलियों में लग जाते हैं। स्पेशली एफिड्स इस समय काफ़ी सारे लग रहे हैं और जैसे ही आपके gudhal के पौधे पर एफिड्स लगने शुरू होते हैं, एफिड्स ये काले काले रंग के कीड़े आपको दिखाई देंगे और ये बहुत कोमल होते हैं। जैसे ही ये लगते हैं इनके साथ ये छोटे-छोटे सफ़ेद रंग के वाइट फ्लाइज भी आकर इनके साथ लग जाते हैं, ये इनके दोस्त होते हैं। तो जब भी एफिड्स लगेंगे या फिर मिली बग लगेंगे आपके gudhal के पौधे में तो इसके साथ वाइट फ्लाइज भी आकर इसके साथ लग जाएंगे। और जैसे ही आपके gudhal की कलियों पर या नई नई पत्तियों के ऊपर एफिड्स लगने शुरू होते हैं तो इनके साथ साथ कुछ और कीड़े भी पीछे पीछे आने शुरू हो जाते हैं। स्पेशली चींटियाँ आकर लगनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि चींटियों को एफिड्स का जो खाना है वो बहुत पसंद है। वो जो चींटियाँ हैं वो एफिड्स को खाना शुरू कर देती हैं। तो एक कीड़े के साथ कई सारे जो कीड़े हैं इनके पीछे पीछे आकर लग जाते हैं। तो फ्रेंड्स, एफिड्स के साथ वाइट फ्लीज और ये चींटियाँ भी आपको दिखाई दे रही हैं। ये चींटियाँ भी इस समय gudhal की इस ब्रांच में लगी हुई हैं जहाँ पर ऊपर कलियों में एफिड्स लगा हुआ है।
तो फ्रेंड्स, ये जो कीड़े हमारे पौधे के ऊपरी हिस्से पर लगे हुए होते हैं, जैसे कि इस समय ये अफीड्स लगा हुआ है, ये तो हमें आसानी से दिखाई देते हैं और इनको हम आसानी से ठीक भी कर सकते हैं। लेकिन कुछ कीड़े gudhal के पौधे के सिस्टम में ही लगे होते हैं। सिस्टम यानी कि इसकी मिट्टी में कुछ कीड़े लगे होते हैं जो कि सिस्टम के अंदर जाकर धीरे धीरे कलियों के अंदर जाकर कलियों को अंदर से खा लेते हैं, जिससे कि कलियाँ एकदम से गिर जाती हैं। तो जो कीड़े ऊपर लगे हुए हैं, यानी जो परेशानी ऊपर है वो तो हमें दिखाई देती है, लेकिन जो अंदर है, जो समस्या अंदर है उसको देखना मुश्किल होता है, उसको cure करना भी थोड़ा मुश्किल होता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको दोनों ही तरीके की समस्या से आपके gudhal के पौधे को कैसे बचाना है, अगर कीड़े ऊपर लगे हैं तो उसको कैसे ठीक करना है, और अगर ये सारे ऊपर का ट्रीटमेंट करने के बाद भी कलियों की समस्या आपके पौधे में बनी हुई है तो उसको कैसे ठीक करना है, ये पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऊपर लगे हुए कीड़ों को कैसे ठीक करना है। जैसे कि ये अफीड्स लगे हुए हैं तो इसको मुझे अभी कैसे ठीक करना है, तो सबसे पहले हम इसी के ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे। और इसके लिए हम आज यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं कुछ नेचुरल तरीके, जिसमें एक बहुत ही अच्छा नेचुरल इंसेक्टिसाइड हमारे घर के किचन में ही पाया जाता है और वो है गार्लिक लहसुन। लहसुन एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल इंसेक्टिसाइड है। लहसुन के अंदर सल्फर की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है और आपको पता है कि इसकी स्मेल बहुत तेज़ होती है। ये एक नेचुरल इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड दोनों का ही काम करता है। साथ में ये काफ़ी अच्छा फर्टिलाइज़र भी है, रूटिंग हार्मोन का भी काम करता है। इस इंसेक्टिसाइड को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है लहसुन की चार कलियाँ, यानी लहसुन को मैंने छील लिया है और छीलने के बाद उनके छिलकों को हटाने के बाद हमें सिर्फ लहसुन के अंदर का पार्ट चाहिए। यहाँ पर मैंने चार कलियाँ ली है। फ्रेंड्स, इसके बाद आपको कोई भी ग्राइंडर मिक्सचर लेना है और उसके अंदर कम से कम दो ग्लास पानी आपको ऐड करना है। दो ग्लास पानी डाल करके इसको हमें पीस लेना है। ये जो ग्लास आपको दिखाई दे रहा है, इस ग्लास से ही नाप करके मैंने दो ग्लास पानी लिया है। अगर आप पानी थोड़ा कम ज़्यादा भी लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। अभी मैंने इसको पीस लिया है। आप अपने इंसेक्टिसाइड की मात्रा ज़्यादा कर सकते हैं, यानी जितना ज़्यादा आप लहसुन की कलियां लेंगे उतनी ज़्यादा पानी की मात्रा को आपको बढ़ाते चले जाना है। इसके बाद इस लिक्विड को हमें छान लेना है और छानने के बाद ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, हमारा लिक्विड इंसेक्टिसाइड तैयार हो गया है। इसको हमें पौधे के ऊपर किस तरीके से इस्तेमाल करना है उसको आगे हम देखेंगे। ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है इसको आप किसी भी स्प्रे बॉटल में भर लीजिए। स्प्रे बॉटल आपका ऐसा होना चाहिए जिसकी धार बहुत तेज़ हो। स्प्रे बॉटल में भरने के बाद आपके पौधे की जिस भी हिस्से में ये कीड़े लगे हुए हैं वहाँ पर आपको तेज़ धार से इसको स्प्रे करना है। और जैसे ही आप इसको स्प्रे करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ ही सेकंड में, कुछ ही मिनटों में ये जो कीड़े हैं नब्बे से पिचानवे प्रतिशत एकदम से ही ठीक हो जाएंगे, यानी कि तुरंत से ही ठीक हो जाएंगे। जितने भी कीड़े लगे हैं एकदम से ही साफ़ हो जाएंगे आपके पौधे से। अगर आपको लगता है कि कीड़े फिर भी लगे हुए हैं तो अगले दिन फिर से आप इस लिक्विड का स्प्रे अपने पौधे पर कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा असर दिखाता है। अगर आपके पौधे पर मिली बग लगा हुआ है तो मिली बग के ऊपर भी ये काफ़ी अच्छा काम करता है। काफ़ी सारे ऐसे ऑर्गेनिक लिक्विड हैं, जैसे कि आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल इस तरीके से कर सकते हैं या फिर नीम के पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास नीम ऑयल है मार्केट का तो उसका इस्तेमाल भी करने से ये कीड़े एकदम से ठीक हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आप, मैंने इसका स्प्रे किया और लगभग सारे ही कीड़े एकदम से साफ़ हो गए, बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। एक आध कीड़े हैं जो कि अंदर लगे हुए हैं, काफ़ी अंदर हैं। तो जैसे ही मैं दो तीन स्प्रे इसके ऊपर करूँगी, ये पूरी तरीके से मेरे पौधे से साफ़ हो जाएंगे। फ्रेंड्स ये जो गार्लिक वाला पानी है, यानी जो लहसुन का पानी हमने बनाया था, इसको आप इसकी मिट्टी में भी डाल दीजिए, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा फर्टिलाइज़र भी है। इसके साथ ही अगर मिट्टी में भी कोई कीड़े लगे होंगे तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो इस पानी को आप पौधे की मिट्टी में डाल दीजिए। साथ में इसका स्प्रे तो हमने ऊपर कर ही दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आप ऊपर के कीड़ों का ट्रीटमेंट कर देते हैं, पौधे में पानी का ध्यान रखते हैं, फिर भी आपके पौधे की जो कलियां हैं, यानी gudhal के पौधे की जो कलियां हैं वो गिर रही हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके पौधे की सिस्टम में यानी मिट्टी में कीड़े बने हुए हैं जो कि आपके पौधे की कलियों के अंदर घर कर जाते हैं, कलियों को खा लेते हैं और कलियाँ आपकी खिलने से पहले ही गिर जाती हैं। तो उनको हम cure कैसे करें, उनको हम ठीक कैसे करें, ये जो ट्रीटमेंट है थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि बाहर दुश्मन को पहचानना आसान होता है है लेकिन जो दुश्मन घर के अंदर घुसा हुआ होता है उसको पहचानना मुश्किल होता है। तो अभी इसका ट्रीटमेंट आपको कैसे करना है आगे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने दो चीज़ों को आपके साथ शेयर किया है। पहला है नेचुरल तरीका, जो कि आप नेचुरल तरीके को अपनाकर अपने पौधे के अंदर के सिस्टम को ठीक कर सकते हैं। दूसरा है बाहर का मार्केट का कौन सा इंसेक्टिसाइड आप ले सकते हैं इस समस्या को ठीक करने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम घर में ही पाए जाने वाले उस कौन सी नेचुरल चीज़ का इस्तेमाल करके मिट्टी में लगे हुए कीड़े को ठीक कर सकते हैं। तो इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको लेना है एक चम्मच हल्दी पाउडर, जो कि आपको एक से डेढ़ लीटर पानी में घोल लेना है और इस लिक्विड को आपको अपने पौधे की मिट्टी में डालना है। लेकिन उससे पहले आप मिट्टी को थोड़ा सा ज़रूर सुखा लीजिए और सुखाने के बाद उसकी हल्की सी गुड़ाई भी ज़रूर कर लीजिए। इस लिक्विड को डालने का एक तरीका है कि जब आप इस लिक्विड को डालेंगे तो इसके साथ कोई और एक्स्ट्रा पानी आप अपने पौधे को नहीं देंगे और तब तक कोई और पानी आप अपने पौधे को नहीं देंगे जब तक कि इसकी मिट्टी ये जो लिक्विड है इसको अच्छे से एब्जॉर्ब ना कर ले, अच्छे से मिट्टी सूख ना जाए। इस प्रोसेस को आप दो चार दिन बाद दोबारा से अपने पौधे पर रिपीट कर सकते हैं, क्योंकि जो हल्दी है ये एक नेचुरल इंसेक्टिसाइड है और फंगीसाइड है। तो हमारे पास कुछ भी ना होने से अच्छा है इसका ट्रीटमेंट आप ज़रूर करें। अगर आपके पौधे में समस्या बनी हुई है तो, अगर आपके पास मार्केट का कोई इंसेक्टिसाइड नहीं है तो आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल अपने पौधे की मिट्टी में ज़रूर करें, इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अपने पौधे में।
लेकिन इसको सही तरीके से अपने पौधे में डालना बहुत ज़रूरी है। जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है उसको आप ज़रूर फॉलो करें। इसके बाद हम बात करते हैं कि मार्केट का कौन सा इंसेक्टिसाइड है जो कि कलियों के गिरने की समस्या के लिए हम ले सकते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास बहुत सारे पौधे हैं, जैसे कि मेरे पास बहुत सारे पौधे हैं, तो हर समस्या का इलाज मैं नेचुरल तरीके से करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसीलिए मैं मार्केट का भी इंसेक्टिसाइड अपने पास ज़रूर रखती हूँ। क्योंकि कभी-कभी हम सारे ट्रीटमेंट करने के बाद भी हमारा पौधा ख़राब होने की स्थिति में आ जाता है, तो वहाँ हमें केमिकल चीज़ों का इस्तेमाल करना ही पड़ता है, वो हमारी मजबूरी होती है। तो आपके पास भी अगर gudhal के बहुत सारे पौधे हैं और समस्या कभी ना कभी आती रहती है आपको, तो जो इंसेक्टिसाइड आपको इस समस्या को दूर करने के लिए लेना है वो है कॉन्फिडर। कॉन्फिडर में होता है इमिडाक्लोप्रिड। तो इमिडाक्लोप्रिड जिस भी इंसेक्टिसाइड में हो आप वो इंसेक्टिसाइड अपने पास ज़रूर रखें। ज़रूरी नहीं है कि वो कॉन्फिडर ही हो आपको। ये कॉन्फिडर बहुत ही आसानी से आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। मैंने ही खुद इसे अमेज़ोन से लिया है क्योंकि सारी चीज़ों को मार्केट में ढूंढना आसान नहीं होता है। अब इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, सबसे पहले वो आप देख लीजिए। इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको सिर्फ एक एम एल ये लिक्विड इंसेक्टिसाइड लेना है और इसको एक से डेढ़ लीटर पानी में घोल करके अपने पौधे की मिट्टी में सीधा आपको इसको डालना है। इसको डालने से ही कुछ दिन बाद ही आपको रिजल्ट मिल जाएंगे, दस से पंद्रह दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर समस्या फिर भी और ज़्यादा बढ़ी है तो आप दस दिन बाद इस प्रोसेस को फिर से रिपीट कर सकते हैं, यानी इस इंसेक्टिसाइड को दस से पंद्रह दिन में आप फिर से अपने gudhal के पौधे को दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, gudhal के पौधे पर लगने वाले कीड़ों को ठीक करने के लिए, कलियों के गिरने की समस्या को दूर करने के लिए जितना भी प्रोसेस हो सकता है, जो भी ट्रीटमेंट हो सकता है, वो सारा ही ट्रीटमेंट मैंने आपको इस वीडियो में शेयर किया है। तो आप अपने पौधे की जो कलियों के गिरने की समस्या है उसको ठीक करें। सबसे पहले तो आप इसे नेचुरल तरीके से ही ठीक करने की कोशिश करें और अगर फिर भी समस्या बनी हुई है तो आप मार्केट से जो मैंने इंसेक्टिसाइड आपको बताया है उसको आप परचेज़ ज़रूर करें। इससे अच्छा है कि आपका पौधा ख़राब हो जाए, फूल ना दे और कलियां एक बार बनने के बाद जब कलियां गिर जाती हैं तो बहुत दुख होता है। तो इसीलिए आप मार्केट का भी इंसेक्टिसाइड ले सकते हैं। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.